नमस्कार, नमामि गंगे की धरती से एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। दर्शकों, हर माँ अपने बच्चे को बुरी बलाओं से, विपदाओं से, आशंकाओं से बचाने के लिए नज़र का टीका लगाती है। नज़र का टीका लगाती है और ये आस्था रखती है कि मेरा बच्चा अब सुरक्षित है। लेकिन इस नज़र के टीके से ज़्यादा ज़रूरी है वो टीका लगवाना जो उसे कई जान जानलेवा और ख़तरनाक बीमारियों से बचा सकता है। आज इसी विषय को हमने चुना है अपनी बातचीत के लिए और इस विषय पे ज्ञान को विस्तार देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं शहर के जाने माने बाल रोग विशेषज्ञ डॉक्टर एस के मिश्रा। तो चलिए आपसे करवाते हैं उनकी मुलाकात। डॉक्टर, हमारे कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज हम बात करेंगे Bachchon Main Tikakaran पर।
नमस्कार। जी जी।
तो सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे कि इस टीकाकरण की शुरुआत कब से होती है बच्चों में?
आ, ये Bachchon Main Tikakaran की शुरुआत हम लोग अब जन्म से ही कर देते हैं और बच्चे जब जन्म लेते हैं तो उसके बहत्तर घंटे के भीतर प्रेफरेबली हम लोग कम से कम जो है तीन टीका तो लगा ही देते हैं।
जी। जी। हम्म, हम्म।
एक तो हेपेटाइटिस बी का टीका लगाते हैं हम लोग और सेकंड बीसीजी होता है।
जी।
हेपेटाइटिस बी एक तरह का जॉन्डिस है, उसके लिए लगता है ये टीका जो ब्लड बॉर्न डिजीज़ है।
हम्म, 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 हम्म।
और सेकंड जो होता है बीसीजी, ये ट्यूबरक्लोसिस के लिए होता है।
जी।
और दूसरा होता है जीरो डोज पोलियो का जो होता है, मुंह से पिलाया जाता है, ये पोलियो के लिए होता है।
जी। हम्म, हम्म।
तो जन्म के समय में ये तीन टीका को हम लोग लगा देते हैं। और ये देने के बाद जब बच्चे सिक्स वीक के हो जाते हैं, बयालीस से चौवालीस दिन के बच्चे जब हो जाते हैं, तो उस समय हम लोग जो टीकाकरण करते हैं रूटीन इम्यूनाइजेशन, तो उसमें हम लोग जो है छः जानलेवा बीमारियां जो है वो सबको शामिल उसमें करते हैं।
जी। हम्म, हम्म।
डीपीटी है, डीपीटी में डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टेटनस तीनों का वैक्सीन एक ही में मिला रहता है, तो तीन बीमारियों से प्रोटेक्शन करता है।
जी। जी।
डिप्थीरिया जो गल गल गलघोटी होता है, टेटनस जो धनुष टंकार होता है, और काली खांसी जो पर्टुसिस होता है, ये तीनों के लिए होता है डीपीटी।
जी। जी। हम्म, हम्म।
उसके अलावा जो है हेपेटाइटिस बी बीमारी है, उसके लिए सेकेंड डोज लगाते हैं हम लोग।
जी।
और पोलियो के लिए जो है इंजेक्टेबल पोलियो का वैक्सीन दो फॉर्म में आता है।
जी।
एक ओरल पोलियो होता है जो लाइव पोलियो होता है, और इनएक्टिवेटेड या किल्ड वायरस जो होता है पोलियो का, उससे जो वैक्सीन बनता है उसको कहते हैं किल्ड वैक्सीन, तो वो इंजेक्टेबल उसका लगाते हैं हम लोग at the age of six week.
जी। हम्म, हम्म।
और निमोनिया का टीका लगाते हैं हम लोग, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी करके जो ये है कीटाणु, उसके चलते निमोनिया जो होता है या कान बहना होता है, उसके लिए एक टीका लगता है, पी एस पी सी वी कहते हैं उसको, न्यूमोकोकल कंजुगेट वैक्सीन, तो वो लगता है सिक्स वीक पे।
जी। हम्म, हम्म। जी।
और इसी प्रक्रिया को फिर आफ्टर एक गैप ऑफ थर्टी डेज फिर हम लोग रिपीट करते हैं इसी टीका को।
जी।
और फिर रिपीट करते हैं थर्ड जो डोज होता है at the age of fourteen weeks. तो ऐसे समझें आप कि सिक्स वीक पे एक सीरीज चला जो टीका का हम बताएँ, फिर टेन वीक्स पे और फिर फोर्टीन वीक्स पे।
जी। हम्म हम्म। हम्म। जी।
तो तीन सीरीज में जब टीका हम लोग सब दे देते हैं ये, तो हम लोग का इधर से काम खत्म हो जाता है। तब बच्चा बड़ा होते रहता है। फिर बच्चा जब छः महीने का होता है तो अब नए शेड्यूल के हिसाब से कहता है कि कंजुगेट टाइफाइड टाइफाइड वैक्सीन आप लगवाइए उसको, इन्फ्लुएंजा वायरस जो है उसका टीका लगवाइए आप।
जी।
और फिर सातवां महीना में कहता है कि फिर इन्फ्लुएंजा वायरस का टीका को आप लगवाइए।
जी।
आजकल इन्फ्लुएंजा बहुत ज़्यादा कॉमन हो गया है, तो वायरल है, तो उसके लिए फिर टीका लगाने की बात होती है।
बिल्कुल। जी।
फिर बच्चा जब नौ महीना का होता है तो पहले मीजल्स का टीका लगता था, लेकिन देखा गया कि और सब बीमारियां भी हो रही हैं, मम्स रुबेला, तो अब एमएमआर का टिकट टीका जो है वैक्सीन एक ही में तीन टीका मिला हुआ है, M M R, measles mumps rubella, ये तीनों इंजेक्शन जो तीनों वैक्सीन एक ही में मिला हुआ है, कंबाइंड है, एमएमआर कहा जाता है इसको।
जी। हम्म हम्म। जी। जी।
At the age of nine months लगा देते हैं।
जी।
फिर बच्चा थोड़ा जब बड़ा होता है, ट्वेल्व मंथ्स का होता है, वन ईयर का होता है, तो उस समय हम लोग उसको जो है हेपेटाइटिस ए का वैक्सीन लगाते हैं। अब जानना होगा कि हेपेटाइटिस ए क्या है।
जी।
तो हेपेटाइटिस एक ए ऐसा वायरस है जो जॉन्डिस करता है बच्चों में, और ख़ास करके वाटर बॉर्न होता है ये, पानी से, दूध से, दूषित खाना से, ये सब से ये बीमारी होती है।
हम्म हम्म। जी। जी।
इसके जस्ट उल्टा जो हम पहला टीका बताए थे at the age of zero month, जब बच्चा नया नया जन्म लिया, हेपेटाइटिस बी, वो ब्लड बॉर्न होता है, वो ब्लड के थ्रू फैलता है।
हम्म हम्म। हम्म। जी।
और हेपेटाइटिस ए वायरस जो एक साल पे टीका लग रहा है, जब बच्चे खाने होने लगते हैं तो उसके चलते होने का डर रहता है हेपेटाइटिस ए, जो कि जॉन्डिस कराता है, तो उसके लिए हेपेटाइटिस ए का वैक्सीन लगता है at the age of one years.
हम्म हम्म। जी। बिल्कुल। in सारी बीमारियों को विस्तार से थोड़ा हम और जानना चाहेंगे कि जो ज़ीरो ईयर से यानी बच्चे के जन्म के साथ जब ये टीकाकरण शुरू होता है, या थोड़ा और विस्तार में जाए तो जन्म के साथ क्या बल्कि जन्म से पहले ही टीकाकरण शुरू हो जाता है और माँ के माध्यम से।
जी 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 हाँ। जी। हाँ हाँ।
बिल्कुल। तो डॉक्टर साहब, ये जो बीसीजी का टीका हम लोग आम भाषा में सभी जानते हैं जो है, थोड़ा सा जानना चाहेंगे कि ये टीका अगर कभी मिस हो जाए, तुरंत अगर मान लीजिए ग्रामीण क्षेत्र में किसी महिला ने बच्चे को जन्म दिया और वो सुविधाएं नहीं मिल पाई उसे वहाँ पे, तो किस समय तक हम ये टीका लगवा सकते हैं?
जी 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 जी।
क्या तुरंत लगवाना ज़रूरी होता है, बाद में इसका टाइम ख़त्म हो जाता है?
अब देखिए, वैक्सीनेशन का शेड्यूल ये है कि एक सिटिंग में जितना टीका लगना है लगा सकता है आदमी।
जी। जी। जी।
अगर एक टीका छूट गया गलती से तो ऐसा नहीं है कि कल परसों नरसों उसको आप लगवा सकें।
हम्म हम्म। जी।
There should be a gap of twenty eight days, एक महीना का गैप होना चाहिए छूटने के बाद।
जी। हम्म हम्म।
तो हम लोग क्या करते हैं कि जिस बच्चे का छूट गया है टीका, तो हम बोलते हैं कि आप जो है जब फोर्टी टू वीक्स का सिक्स वीक का बच्चा होगा उस समय टीका लगवा लीजिएगा।
जी। जी।
अगर किसी कारण से सब टीका छोड़ दिया है, जो zero dose polio, hepatitis B, B C सब छूट गया मरीज़ का, आठ दिन का बच्चा हो गया तो हम कहते हैं कि टीका मत लगाओ, पंद्रह दिन के भीतर लगवा लो।
जी। हुँ, हुँ। जी।
फिफ्टीन डेज़ के भीतर अगर टीका लगवा लेता है तो फिर उसके बाद जो गैप होता है एक महीने का, तब तक बच्चा बयालीस दिन का होगा, तो वो सब टीका लगने लगेगा, तो उस पर असर नहीं पड़ेगा पहले टीका का, वैक्सीन का, कि इंटर इंटरफेरेंस ना हो कोई।
हुँ, हुँ। जी। हुँ। अच्छा। जी। जी, बिल्कुल।
तो कहता है कि या तो एक सिटिंग में पूरा टिकवाइए, टीका लगवाइए, और नहीं तो एक महीना का गैप रखिए।
हुँ। गैप रखिए और ये बात लगभग सभी टीकों पे क्रमशः जो है ये लागू होती है।
जी, सभी टीकों में ये इसमें होता क्या है ना, सीरो कन्वर्जन के लिए जो आप दे रहे हैं, एंटीजन दे रहे हैं, जो भी दे रहे हैं, ये वैक्सीन दे रहे हैं, वो एंटीबॉडीज बनाता है बॉडी में जाके उसके अगेंस्ट में।
जी। जी। जी, जी।
वो एंटीबॉडी जब नेचुरल इन्फेक्शन होता है तो उसको जा कर के वो नलीफाई करता है।
जी।
तो उसके लिए किया जाता है कि एक महीना का टाइम रहे कि सीनो सीरो कन्वर्जन जो है पूरा हो सके, यही मामला है उसमें।
जी। जी, बिल्कुल। जी, तो डॉक्टर साहब टीबी की बात करते हैं, बड़ी भयावह बीमारी ये मा मानी जाती है जो है।
जी जी,
तो एक बार ये टीकाकरण जब हो जाता है, तो इसके बाद रिपीट डोज़ेज़ भी इसकी भी लगती हैं?
ये देखिए क्या है, बीसीजी वैक्सीन जो है लाइव वैक्सीन है।
जी।
लाइव वैक्सीन का फ़ायदा इनएक्टिवेटेड डेड वैक्सीन पे ये है कि ये मल्टीप्लाई करते रहता है और ये टीका जो है मेमोरी सेल्स इसके जो बनते हैं वो परसिस्ट करते हैं लंबा, तो ये बॉडी को इम्यूनिटी लॉन्ग लास्टिंग देता है ये।
जी। जी। जी।
और प्रोटेक्टिव वैल्यू इसका जो है, कहीं भी कोई टीका 100% प्रोटेक्शन नहीं देता है, लेकिन प्रोटेक्टिव वैल्यू इतना है कि सिविरिटी को सफर कम कर देगा, वो सिविरिटी को मिनिमाइज कर देगा, तो जान तो बचा देगा ही ये, है ना।
जी। जी, बिल्कुल। बिल्कुल। हुँ, हुँ।
वो पहले वाली बात नहीं है कि बहुत फ्लेयर अप कर गया और मिलियरी स्टेज में चला गया ट्यूबरक्लोसिस या एडवांस स्टेज में चला गया, वो सब तो नहीं होगा।
जी। हुँ, हुँ। जी, और हेपेटाइटिस ए और बी की आप बात कर रहे थे, ये हम जानना चाहेंगे कि ये कितने अंतराल पे अ, बच्चों को लगते रहना चाहिए और क्यों ज़रूरी है?
जी जी, अब देखिए क्या है इसमें, जो हेपेटाइटिस बी का शेड्यूल है कि जीरो मंथ पे बच्चा जन्म लिया, आपने एक डोज दे दिया, तो कहता है कि फिर सेकेंड डोज कब दीजिएगा, तो उसके लिए शेड्यूल कहता है कि नेक्स्ट मंथ में आप फिर दे दीजिए, फिर थर्ड डोज दे दीजिए वन मंथ बाद, माने zero month, one month, two months.
जी। जी। हुँ, हुँ। जी। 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 हुँ। जी।
एक शेड्यूल तो कहता है कि ये दीजिए आप, या दूसरा शेड्यूल कहता है कि जीरो मंथ में एक दे दीजिए, दूसरा वन मंथ के बाद दे दीजिए, और तीसरा जो है जो दो महीने पे टीका लगाना था उसको छः महीने पे सीधे लगाइए आप।
हुँ, हुँ। जी। जी। जी।
ये शेड्यूल भी मेंटेन कर सकते हैं इसको।
जी, बिल्कुल।
फिर थ्री ईयरली जो हेपेटाइटिस बी का बूस्टर डोज देते हैं हम, और हेपेटाइटिस ए वाले में छः महीना पे एट द एज ऑफ अगर वन ईयर स्टार्ट किया हम हेपेटाइटिस ए का वैक्सीन, तो at the age of sixteen to eighteen month जो है सेकेंड डोज उसको हम जो है और सब वैक्सीन के साथ इसको भी दे देते हैं एज ए बूस्टर।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। अच्छा, जी, बूस्टर डोज़ के रूप में इसको देते हैं जो है।
जी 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 जी।
और जो एमएमआर की हम बात कर रहे थे, चूँकि जब भी सीज़न चेंज होता है तो अक्सर ये माना जाता है कि वायरस ज़्यादा एक्टिव होते हैं और इससे दो चार होना ही पड़ता है, बच्चों को ज़्यादा ये समस्याएं घेरती हैं, तो ये टीका लगना भी बहुत ज़रूरी है।
जी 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 जी।
तो क्या इसके भी रिपीट डोजेज होते रहते हैं?
हाँ, एमएमआर का देखिए अब इधर प्रिवलेंस रेट बढ़ जाने से एमएमआर का टीका पहले तो पाँच साल की एज में लगता था और मीजल्स लगता था नौ महीने पे, लेकिन देखा गया कि डेढ़ साल, दो साल, सवा साल, एक साल के बच्चे को भी जो है मम्स और रुबेला का फाइंडिंग मिल रहा है।
जी। जी। जी।
तो कहा गया कि क्यों ना एमएमआर का टीका जो है वैक्सीन है, जो ट्रिपल वैक्सीन उसमें मिला हुआ है, उसको ही अर्ली कर दिया जाए।
जी। हम्म, हम्म। जी। जी।
तो एम मीजल्स को हटा करके एमएमआर कर दिया गया at the age of nine months.
जी।
और कहता है कि इसको जो है फ्रीक्वेंसी को कम करने के लिए कहता है कि रिपीट कर दीजिए इसको, फिर आप डेढ़ साल पे रिपीट कर दीजिए एमएमआर को, और फिर कहता है कि पाँच साल पे रिपीट कर दीजिए।
जी। हम्म, हम्म।
तो तीन बार जो रिपीटेड वैक्सीनेशन किया जाता है एमएमआर का, तो that will give long life immunity, long live immunity.
हम्म, हम्म। जी बिल्कुल।
तो इससे प्रोटेक्शन वैल्यू बढ़ जाता है और सारी चीज़ें जो है संभावना बीमारी की एमएमआर की कम हो जाती है।
जी।
खास करके रुबेला जो है फीमेल के लिए ज़्यादा घातक है, डिलीवरी में, प्रेगनेंसी में, तो उस सब की भी खतरा टल जाता है।
हम्म, हम्म। जी। जी।
जी।
एक समस्या बच्चों में आती है अक्सर जो है, काफ़ी समय तक ये परेशान करती है बच्चों को, डायरिया की समस्या, इससे रिलेटेड भी कोई वैक्सीनेशन है?
हाँ, डायरिया के बारे में लोग जानता है कि दांत जम रहा है तो उससे डायरिया हो गया।
जी।
एक्चुअली होता क्या है कि डायरिया बेसिकली इन्फेक्शन है।
जी।
तो दांत जब जमता है तो दांत जमने से डायरिया नहीं होता है।
जी।
दांत जमने की प्रक्रिया में दांत में दर्द होना, गुदगुदाहट टाइप का होना, सेंसेशन होना, तो उसको मिनिमाइज करने के लिए बच्चे बाल स्वभाव के रूप में अपने फिंगर्स को बार बार इंसर्ट करते हैं मुंह में, और जो फिंगर्स उनके गंदे अगर होते हैं तो उससे इन्फेक्शन हो जाता है।
जी। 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 जी।
तो main reason behind diarrhoea is infection due to frequent insertion of fingers in mouth, उसके चलते होता है।
ji. हम्म, हम्म।
तो जो भी मरीज़ का अटेंडेंट बोलते हैं कि दांत जम रहा है तो हम लोग लूज मोशन की दवा तो लिख ही देते हैं।
जी।
फिर उसमें देखना पड़ता है कि कैसे हुआ है। कभी कभी वायरल डायरिया बहुत ज़्यादा होता है, in fact viral diarrhoea is more common than bacterial diarrhoea.
hmm, hmm. hmm, hmm. जी।
तो वायरल डायरिया जब भी होता है तो वाटरी डायरिया होता है, और इसके लिए जो सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल वायरस होता है that is rota virus.
जी।
हाँ, तो rota virus is the most common cause of viral diarrhoea in paediatric cases, children, specially below six month.
ji. जी।
तो कहता है कि अब शेड्यूल में उसको भी जोड़ दिया गया इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में कि you just give rota virus vaccine at the age of six week and then repeat at the age of ten weeks.
जी। hmm. ji. जी।
और कहीं कहीं एडवोकेट करता है कि you give third dose at the age of fourteen weeks.
Ji.
All vaccination बिलो सिक्स मंथ, छः महीने के पहले ये सब टीका दे करके ख़त्म कर देते हैं।
जी।
कहा कि ये वल्नरेबल एज होता है रोटा वायरस डायरिया का, और इसमें डिहाइड्रेशन और जान जाने का खतरा ज़्यादा होता है, तो उससे बहुत मिनिमाइज हो जाता है रोटा वायरस वैक्सीन से।
जी। जी। जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको देना चाहेंगे कि आपने टीकाकरण के बारे में बहुत ही अ, सधी हुई और सटीक जानकारी दी और उम्मीद करते हैं कि हमारे जो भी दर्शक आज इस कार्यक्रम को देख रहे हैं वो अपने बच्चों के वैक्सीनेशन को तो कंप्लीट करवाएंगे ही।
जी। और टीका भी है सब कुछ, जैसे जापानीज इंकेफेलाइटिस का टीका है।
जी। डॉक्टर साहब क्षमा चाहेंगे, अब समय इजाज़त नहीं दे रहा है कि हम अपनी बातचीत को आगे बढ़ा सकें, तो इसी के साथ दीजिए इजाज़त, फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।
हाँ चलिए कोई बात।